मुकुल वासनिक जी, शक्ति सिंग गोहेल जी, अमित चावडा जी, दीपक बाबरिया जी, शैलेश परमार जी, जगदीश ठाकुर जी, सिदाथ पतेल जी, आमी यागनिक जी, लाल जी, देशाई जी, हिमत सिंग पतेल जी, जिगनेश मिवानी जी, इंद्रविजे जी, इमरान केडवाला जी, ललित भाई, लाला भाई पतेल जी, मतलब हमारे सारे के सारे सीनियर नेता, और हमारे प्यारे कार्यकरता, बबर्शे टाइगर, आप सब क आप सबका यहां मैं बहुत दिल से स्वागत करता हूँ पार्लिमंट हाउस में आपने देखा होगा कि अजीब सी बात है बीजेपी की जो पूरी मुवमन्ट थी राम मंदिर की अयोदिया की मुवमन्ट थी सही बात शुरुवाद अडवानी जी ने की थी रत यात्रा हुई थी उसमें आपने अडवानी जी को रत पे देखा था कहा जाता है कि नरेंद्र मोदी जी ने उस यात्रा में इनाउगरेशन में अदानी जी दिग गए अंबानी जी दिग गए मगर गरीब व्यक्ति वहाँ कोई नहीं दिखा आपने देखा होगा टीवी पे देखा आपने अब उसका नतीजा बताता हूं पार्लेमंट में मैं यहां बैठता हूं यहां पे अयोधिया के एंपी बैठते हैं देखा आपने उनका चेहरा इंडिया गटबंदन के हैं है ना मैंने उनसे पूछा कि भाईया आप मुझे एक बात समझाओ यह बीजेपी ने अपनी पूरी पॉलिटिक्स अयोधिया की पॉलिटिक्स थी चुनाओ के पहले इन्होंने राम मंदिर का इनोग्रेशन किया राम भगवान को पुलिटिसाइज करने की कोशिश की मीडिया में फैला दिया मैंने उनसे पूछा भाईया एक बात बताओ यह हुआ क्या कि उन्होंने राम मंदिर का इनोग्रेशन किया और इंडिया गटबंदन अयोधिया में चुनाओ जीत किया यह हुआ क्या और मुझे जवाब उन्होंने दिया मैं यह जवाब आपको देना चाहता हूँ उन्हेंने का राहुल जी मुझे पता लग गया था तकरीबन छे महीने पहले मुझे पता लग गया था कि मैं अयोधिया से लड़ूंगा और जिस दिन मुझे पता लगा उस दिन मुझे यह भी मालूम था कि मैं सिर्फ लड़ूंगा नहीं इंडिया गड़बंदन अयोधिया से जीतने जा रहा है मैंने कहा कि आपको कैसे मालूम पूरी देश में मीडिया में सब जगे राम मंदिर का इन्योग्रेशन हुआ मैं लोगों से बात करता था तो मुझे आयोधिया के लोग सिर्फ दो तीन चीज़ें कहते थे पहली बात कहते थे कि आयोधिया में मंदिर बनाने के लिए क्लीन अप करने के लिए बहुत सारे लोगों से जमीन ली गई बहुत सारे लोगों की दुकाने घर तोड़े गए और आज तक जिन लोगों के घर चीने गए तोड़े गए दुकाने तोड़ी गई आज तक उनको नरेंद्र मोदी जी ने कॉम्पनसेशन नहीं दिया पहली बात जहां भी वो जाता था लोग उनसे कहते थे हमारी जमीन चीनी गई सरकार ने हमें मुआवज़ा नहीं दिया दूसरी बात अयोदिया का इंटरनाशनल एरपॉट बना बड़ा एरपॉट जमीन किसकी गई? अयोदिया के किसानों की जमीन गई आज तक उनको सही मुआवज़ा नहीं मिला और तीसरी बात इन्हों ने बताई मुझे तीसरी बात राहूल जी अयोदिया की जनता को बहुत गुसा आया जब उन्होंने देखा कि राम मंदिर के इनागुरेशन में अयोदिया का एक भी व्यक्ति नहीं था यह कारण थै मगर मैं आपको यह कहानी क्यूं बता रहा हूं क्यूंकि जो मुवमेंट अडवानी जी ने चालू की थी उस मुवमेंट को जो जिसका सेंटर अयोदिया था उस मुवमेंट को इंडिया गडबंदन ने अयोधिया में हरा दिया है बहुत बड़ी बात कहना हूँ मतलब इनका पूरा जो सेंटर था वहाँ पे हमने आप जैसे कार्य करताओं ने कॉंग्रेस पार्टी के कार्य करताओं ने और आप जाके पूछिए वहाँ पे समाजवादी पार्टी के किसी भी नहता से पूछ लीजिए और वह आपको बताएगा कि कॉंग्रेस पार्टी का कार्य करता बबबर शेर जैसे हमारे साथ खड़ा हो गया था एक इंच पीछे नहीं हटा तो अयोधिया में कॉंग्रेस पार्टी ने इंडिया गटबंदन ने इनको हराया है तो अगला स्टेप क्या है अब इन्होंने क्या किया अच्छा अंदर की बात बताता हूँ अब यहां आया हूँ परिवार से बात औरी तो अंदर की इंसाइड ट्रैक बता देता हूँ इंसाइड ट्रैक है उसी MP ने बताया राहुल जी यहां पर तीन बार सर्वे हुआ था नरेंद्र मोदी जी वारा नसी से नहीं लड़ना चाते थे नरेंद्र मोदी जी अयोधिया से लड़ना चाते थे उनके सर्वेयर आए तीन बार आए नरेंद्र मोधी जी आए और सर्वेयर ने उनको कह दिया नरेंद्र मोधी जी अगर आप अयोधिया से लड़ेंगे आप अयोधिया में हारेंगे आप अयोधिया में मत लड़िये क्योंकि अगर आप लड़ गए आपका राजनेतिक करियर अयोधिया में खतम हो जाएगा इसलिए अयोधिया से नहीं लड़े वारानसी से लड़े और वारानसी में हमने एक दो छोटी गलती कर दी नहीं तो वहाँ उनको निपट लेते मतलब आप देखिए अयोधिया में उन्हीं के लोगों ने उनसे कहा कि हारोगे और काशी में कितने से जीते एक लाख वोट से जीते मतलब जान बचा के निकले हैं सचा ही है जैसे मैंने पार्लिमंट हाउस में कहा हमारा काम यह जो लगा रखा है मैंने आज यह यह जो चिन लगा रखा है, इसको क्या कहते हैं, अबे मुद्रा कहते हैं, यह आपका चिन है, इसको भूलो मत आप, आप आज वापिस जाओगे, अलग-अलग धर्म के लोग हो आप, हर धर्म में यह चिन आपको दिखाई देगा, गुरु नानक जी की फोटो देखिए, म इसे मिने पार्लिमेंट में कहा, दुआ मांगी जाती है, दोनों हाथ से ऐसे मांगी जाती है, आप, आप, शिव जी की फोटो देखिए, उसमें आपको यह दिखाई देगा, और इसका मतलब है, डरो मत, डराओ मत, और मैं आपसे यहां कहने आया हूँ, इन्होंने आपके अफिस पे आपके कारताओं पर आक्रमन किया है, अब आपको डरना नहीं है, डराना नहीं है, इन्होंने हमारे अफिस पे धमका कर, अफिस को तोड़ कर, हमें चैलेंज दिया है, चैलेंज क्या है? गुजरात के चुनाव में मैं आपको बता रहा हूँ हम सब मिलकर इनको गुजरात में हराने जा रहे हैं जो हमने का और लिखके ले लो लिखके ले लो Congress Party कि जो आत्मा है वो गुजरात के चुनाव में लड़ेगी और नरेंद्र मोधी और BJP को गुजरात में जैसे हमने अयोदिया में हराया है वैसे ही हम गुजरात में इनको हराने जा रहे हैं कौन हराएगा हमारे लीडर हराएंगे हमारे बबर्शे टाइगर हराएंगे आपको आप देख रहे हो मैं बता रहा हूँ आपको देखो 50% आप मैं से लोग 50% आप क्या सोच सकते थे मैं अवकर पूछता हूँ आप क्या सोच सकते थे चुनाव से पहले आप सोच सकते थे कि अयोधिया में BJP हारेगी ना आप सोच सकते थे कि नरेंदर मोधी narae से जान बचा के निकलेगा मतलब मार्जिन ऐसे तुक कैसे निकलेगा सोच सकते थे मैं आपको बता रहा हूँ जैसे यह योदिया में हारे वैसे यहां पर हारने जा रहे है आपको सिर्फ एक काम करना है एक काम करना है आपको आपको सिर्फ गुजरात की जनता को सिर्फ एक बात बुलनी है आपको डरना नहीं है बिना डरे अगर आप बीजेपी से लड़ गए चाहे आप किसान हो, मजदूर हो, छोटे वियापारी हो अगर गुजरात की जनता बिना डरे लड़ गई बीजेपी सामने नहीं खड़ी हो पाईगे दूसरा उधारन देता हो, आप कॉंग्रेस पार्टी को जानते हो, जानते हो हमारी पार्टी में, कोई डरता है? कैसे मालूम? कैसे मालूम? हमारी पार्टी में दिल से बात कर देते हैं बड़ा सा बड़ा हो राहूल गांदी हो हमारे पार्टी के लोग कहते हैं मुझसे कहते हैं मेरे कमरे में आके कहते हैं राहूल जी ये जो आपने किया हमें अच्छा नहीं लगा कहते हैं मैं बता रहा हूँ आपको और मैं कहता हूँ आपने सही बोला इस बार मैंने ऐसे नहीं करना था जो आप बोल रहे हो वैसे करना था हम ड़ते नहीं है ना हमारे कार्य करता हमें बोलने से ड़ते हैं ना हम अपनी कार्य करता की बात सुनने से ड़ते हैं ना हमारा कार्य करता हम से ड़ता है अब देखिए मैं आपको रियालिटी बता रहा बीजेपी में नरेंद्र मोधी बैटे हैं उनकी पूरी टीम बैटी है उनके सामने मैं आपको इंटर्नल बात बता रहा हूं उन में से कोई नरेंद्र मोधी को नहीं चाहता मगर कोई नहीं चाहता मतलब पूरी leadership team देख लो आगे बैठी है मैं बता रहा हूँ आपको अंदर की बाद बता रहा हूँ inside track दे रहा हूँ कोई नहीं चाहता मगर दम नहीं है डरते है अगर नरेंदर मोधी जैसा leader Congress Party में होता पूरी Congress Party खड़े हो जाती कहती है नहीं हम डरते नहीं है हटो यहां से मगर उनकी Party में धमी नहीं है उनके कारेकरताओं में धम नहीं है आप देखो न एक आदमी खड़ा वहाँ पे सब की हवा निकल गई मतलब कारेकरताओं की हवा निकल गई की हवा निकल गई सारे। की हवा निकल गई सच बोल रहा हूं न? और हमारे मतलब छोटा सा चोटा कारेकरता होताओं टाइगर होता है आता है Congress President के सामने आता है राओल गांधी के सामने आता है कहता सब हैं मेरे दिल में यह बात है आपको ना लगे मैं तो बोल रहा हूं तो यह Congress Party अंग्रेजों के साथ यह खड़े हो गए थे सारे के सारे RSS वाले हम लड़े थे हम लड़े थे हम लड़े थे हमने कहा देश से हमने कहा था दरो मत दराओ मत हमने कहा था कि बीजेप के लोगे हाथ चोड़के कहाता भाईया डर गए हम जो करना है कर लो तो आप अपनी हिस्ट्री समझो जो डर की भावना होती है न वो आप में नहीं है उनमें है और इसी के कारण मैं आपको बता रहा हूं Congress Party गुजरात में जीतेगी और गुजरात से ही नहीं Congress Party बनेगी क्योंकि Congress Party मैं गहरी बात बोल रहा हूं मैं ऐसी आलतु फालतु बात नहीं करता हूं देखिए Congress Party बनी कहां थी मतलब हमारे जो सबसे बड़े नेता थे जिन्होंने रास्ता दिखाया था आप क्या सोचते हो जब यहां अंग्रेज राज करते थे क्या डर नहीं था गुजरात के वियक्ति ने कहा था महात्मा गांदी ने देश को कहा कि देखो डरो मत डराव मत और आज गुजरात से शुरू हुई थी और आज अगर Congress Party है तो वो पार्टी वो भावना वो सोच गुजरात से शुरू हुई थी इसलिए जब इन्होंने हमारा ओफिस तोड़ा मैंने सोचा भहिया मौका मिल गया अब हम इनको सबब सिखाएंगे जैसे इन्होंने हमारा ओफिस तोड़ा वैसे ही हम उनकी सरकार को तोड़ने जा रहे हैं अचा अब मैंने दरोमत की कि बात करी मगर एक शिकायद भी है एक शिकायद भी यह भी नहीं है कि कॉंग्रेस पार्टी गुजरात में कमिया नहीं है कि कहना पड़ेगा का कर ना पड़ेगा क कमी क्या है एक कार्यकर्टा ने मुझे बहुत अच्छी तरह बताया । कॉंग्रेस पार्टी के कार्यकर्टा ने राहुल जी कहता है मुझे राहुल जी यह कॉंग्रेस पार्टी में एक मुश्किल है दो तरीके के गोड़े होते हैं एक रेस का गोड़ा होता है दूसरा शादी का गोड़ा होता है ये आप कभी-कभी Congress Party क्या करती है रेस के गोड़े को शादी में भेज देती है और शादी के गोड़े को रेस में लगा देती है तो उसने कहा ये आप बंद करा दीजे रेस के गोड़े को आप रेस दोड़ाईए और शादी के गोड़े को आप शादी में भेजिए तो ये हमें गुजुरात में करना है जो रेस का गोड़ा है जो त्यार है दोड़ने के लिए त्यार है उसको race में लगाना चाहिए और जो हमारे शादी के गोड़े हैं जो है वो है उनको हमें शादी में बराद में नचा देना चाहिए तो अब मेरा कहना है कि ये काम seriously करना है हम पिछले चुनाओं में आप भी जानते हो मैं भी जानता हूँ कि हम बीजेपी से पिछले चुनाओं में नहीं लड़े थे ठीक से नहीं लड़े थे उससे पहले चुनाओं में 2017 में हम तीन महीने कहलो चार महीने कहलो चार महीने तीन महीने हम लड़े और नतीजा आपने देखा आपने देखा गुजरात के सीनियर नेताओं ने मुझे बस में कहा मैं बता रहा हूँ आपको इंसाइड ट्रैक मुझे बस में कहा कि राहुल जी गुजरात में हमें 40 सीटे मिलेंगी मैंने उनसे कहा 40 नहीं हम चुनाव जीतने जा रहे हैं और 16 सीट से हम चुनाव हारे हैं अब 3 साल है तीन महीने में हम फिनिश लाइन तक पहुँच गए थे तीन साल में हम फिनिश लाइन को मतलब उदर पीछे छोड़के निकल जाएंगे हम मैं आपको यहां कह रहा हूँ कि आप लोग गुजरात में कितने साल बाद तीस साल हो गए मैं आपको बता रहा हूँ मानो ना मानो आप मेंसे 50 परसेंट अभी मान रहे हैं और 50 परसेंट कह रहे हैं नहीं होगा जो 50 % मान रहे हैं मैं आप से बात कर रहा हूँ जो 50 % मान रहे हैं मैं आपसे बात कर रहा हूँ आप लड़ जाओ और यह बागी 50 % परसेंट बैठे सारे सारे senior leader आपके साथ यहां खड़े होंगे आपके साथ मिलकर इनकी सरकार को तोड़ेंगे आपने बहुत सहा है आप बहुत लाठियां कहीं है बहुत अपमान हुआ है आपका गालिये खाई है आपने अब बहुत हो गया अब इनको हमें सबक सिखाना है और हम इनको हराने जा रहे हैं और और नफरत से नहीं महब्बत से महब्बत से आप देखना महब्बत से हम इनको हराएंगे कैसे क्योंकि नरेंद्र मोदी जी का जो विजन था वो गुबारा जाथ वो फड़ गया है पटाग से वो फड़ गया है आप सोचिये पार्लिमेंट हाउस में नरेंद्र मोदी वहां बेटे में यहां और मैंने प्रधान enfantry जी उनके सामने कहा कि नरेंद्र मोधीजी आप एक व्यक्ति भी नहीं कह सकता हूं पता नहीं आप क्या है क्योंकि आपने ही कहा कि मैं नॉन बायोलोजिकल हूं मैं बायोलोजिकल नहीं हूं और मेरा मेरा सीधा डायरेक्ट कनेक्शन है इस वर से अरे भया आपका डायरेक्ट कनेक्शन इस वर से तो ऐोदिया कैसे हार गए कैसे हार गए तो हमारे प्रधानमंत्री सोचते हैं कि बाकी सब लोग बायोलोजिकल गुजरात की जनता बायोलोजिकल गांदी जी बायोलोजिकल हिंदुस्तान के किसान, मजदूर सब लोग बायोलोजिकल और नरेंद्र मोदी नौन बायोलोजिकल स्पीकर जी ने, स्पीकर सर ने मुझे कहा, ऐसे मत बोलिये मैंने का मैं थोड़ी बोल रहा हूँ ये तो प्रधान मंत्री बोल रहे थे मैं तो उनकी बात कर रहा हूँ स्पीकर बिलकुछ चुप हो गए बात तो सही है बात तो सही है ये राउल गान्दी के शब्द थोड़ी है यह तो हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री के शब्द है नॉन बायोलोजिकल अब सोचिए वो वियक्ति जो अपने आपको नॉन बायोलोजिकल समझता है और देश की जनता को बायोलोजिकल समझता है कि मतलब मैं यहाँ और बाकी जनता वहाँ वो गुजरात को विजन कैसे दे सकता है जो किसानों का दर्द नहीं समझ सकता मज़ूरों का दर्द नहीं समझ सकता डाइमंड इंडेस्ट्री में जो काम करते हैं उनका दर्द नहीं समझ सकता non-biological व्यक्ति वो गुजरात को कैसे रास्ता दिखा सकता है नहीं दिखा सकता तो अब आपका काम है गुजरात को विजन देना गुजरात के युवाओं को किसानों को, मजदूरों को, माताओं, बेहनों को विजन देना कि भाईया हम आपके लिए ये करने जा रहे है आपने हमारा मैनिफेस्टो देखा हिला के रख दिया था पीजेपी को आपने देखा वैसा मैनिफेस्टो बनाना है गुजरात के लिए गुजरात की जनता से मिलकर एक लाक लोगों ने हमारा मैनिफेस्टो बनाय था वैसे ही हम गुजरात में लाकों लोगों से पूछ कर अपना मैनिफेस्टों बनाएंगे गुजरात को विजन देंगे और फिर चुनाओ पूरा दम लगाके लड़ेंगे और यहां इनकी जो सरकार है उसको तोड़के हटपरे कर देंगे आप सबका दिल से धन्यवाद आकरी बात मैं कहना चाहता हूँ यहां जगनात यात्रा हुरी है आप सबको और यो यात्रा में भाग लेंगे आप सबको शुब कामनाई देना चाहता हूँ और दिल से दिल से प्यार देना चाहता हूँ आप सब का दिल से धन्यवाद नमस्कार जेहन अब है मुद्रा दरो मत दराओ मत